DC League of Super Pets ना सर्फ कहान ही है Pets की जिनके पास Super Powers है पर कई interesting DC comic book references और नौर्ज देता है ये movie और बहुत कुछ जो main DCU में होना चाहिए है तो अगर आप उन में से है जो crypto की तरह अपने entertainment में spoilery interference नहीं चाहते तो वीडियो स्किप कर दे और movie देखने के बाद देखना वीडियो और मैं बजा देता हूँ spoiler alert घंटी की ये है DC League of Super Pets का review breakdown DC League of Super Pets एक largely entertaining animation film है जो Hollywood की कई animation film की तरह कुछ जादा mind-blowing नहीं है पर boring में नहीं है ऐसी कहानी है क्रिप्टो की Superman का famous कुट्ता जो comics से लिया गया है क्रिप्टो की comic book कहानी कुछ ऐसी है Superman को भेजने से पहले Jorale, Superman का पिता एक white color के कुट्ते को उस pod में रखता है ताकि पहले test कर सके कि सब कुछ safe है की नहीं ये कुट्ता पहुंच आता है Earth और realize करता है कि पहुंचने के बाद वो बड़ा हो गया है और उसके पास powers है, बिल्कुल उसी तरह के powers जैसे Superman के पास है सिवाए एक power के इसका इस्तिमाल किया गया है क्लाइमिक जिस पर में बाद में होंगा इस film में क्रिप्टो के आवाज दी है Dwayne the Rock Johnson ने और Superman के आवाज दी है John Kresinski ने तो अटकले है कि Marvel के नए इमिस्ट फेंटास्टिक होने वाले है कहानी सिंपल सी है Lex दूतर आवाज Mark Marron की एक औरेंज कलर के क्रिप्टर नाइट इजात किया है जिसे उसे उसे तो पावज नहीं मिलते पर पेट्स यानि आनिमल्स को मिल जाते Lex जब एक्सपरिमेंट कर रहा होता है तब फिल्में Justice League की एंट्री होती हो शायर DCU वाले इस फिल्म से सीख सकतर है कि Justice League की एंट्री कैसी होनी चाहिए इस Justice League के टीम में शामिल है बाटमैन, आवाज, Kenny Reese की Wonder Woman, आवाज शीहल के विलन के किरदार निभाने वाली जमीला जमील की Flash, Aquaman, Green Lantern और साइबोग उस Orange Crypto Knight का एक अंच गर जाता है एक Pet House में जहां हमारे बाकी के किरदारों को पावर्स मिलते हैं इंक्लूडिन विलन, लुलू, एक गिनिपिक जो Lex की Pets में से एक था जिस पर वो एक्सपरिमेंट करता था आवाज, Kate, McKinnon, PB, एक पिग जिसे पावर्स मिलते हैं कि वो अपने शरीर को छोटा बढ़ा कर पाईगी आवाज, Vanessa Byer, एक Boxer Breed का कुटा जिसे आवाज दी है Kevin Hart ने और बाद में वो बन जाता है Batman का कुटा बैठाउंट ये किरदार भी Comic से रही दिया गया है Crypto की Comic Book सरके से बाद Ace the Backhound को इंट्रिजूस किया गया था Comic में तो ये किरदार है Ace की बॉड़ी को चोट नहीं लगती यानि वो Impenetrable है Martin Max Nurtle एक एक टेरिफिक बैट्जिक एक रेड़ियर्ड स्लाइडर है Comic में और Flash का पैठ है आवाज Natasha Lyonne उसके पावर्स है Super Speed चिप एक एक स्क्विरिल है जो अपने हातों से Electricity पैदा कर सकता है और पैठ है वो Green Lantern की Comic में Lulu Justice League को बंदी बना लेती है और अब इन पैठ्स पर responsibility है कि वो कैसे Lulu को रोकते हैं World Domination कुछ बरे इंप्रेसिंग रेफ्रेंस्स है इस मूवी में जैसे ज़िए बिटिश बेक आफ सीरीज का रेफ्रेस्ट जो क्रिप्टो और सुपरमैन दोनों मिलकर देखते हैं ये सीरीज जूसरी बार एक सुपरहरो प्रुजेक में मेंशन हुआ है उससे पहले मारवल के मिस मारवल में कामरान इस प्रुजेक का मेंशन करता है Do you even like British Breaking? जब Lulu सुपरमैन को गिड़नाब करती है और Lewis Lane Justice League का नंबर डायल करती है तब Multiverse and God में अलग-अलग Earth का रिफ्रेस होता है Initially Crypto को सुपरमैन को लेकर बहुत अक्चस दिखाया गया है इसलिए वो किसी को पसंद नहीं करता जो सुपरमैन के करीब हो इसी context में Crypto के पास Batman का खिलोना है इसे वो चबाता है बरी gleefully और फिल्म के आखिर में Batman का रियक्शन बहुत फ़णी है इस वाइपर जात ही Ace भी फिल्म के आखिर में सुपरमैन का टोई खरीचता है जो बाने के लिए जो बहुत फ़णी है यह भी कहूंगा कि Kenny Reeves का Batman Interpretation परफेट इस विल्म में और वो scene stealer है बिल्कुल उसी तरह जैसे सुपरमैन की फिल्मों में इसके पिता Corel एक प्रोजेक्शन में सुपरमैन से बात करते हैं इस फिल्म में क्रिप्टो के पिता Dogl उसी तरह की प्रोजेक्शन में क्रिप्टो से बात करते हैं आवाज Keith David की Lex Luthor का Famous Covers भी दिखता है इस फिल्म में और Wonder Woman का Famous Invisible Jet भी इसके अलावा सुपरमैन के घर Smallville पर भी Nod है The Daily Planet जहां सुपरमैन काम करता है उसके दर्शन होते है और Hall of Justice भी दिखता है Striker Island जिसका Connection Gotham और Doomsday के साथ है वही Luthor को रखा गया है इस फिल्म में एक सीन के दोरान Garfield जो के एक Famous Billy है जिसके कार्टून और Comics है उसका एक Stuff Toy दिखता है टर्टल वाले एक सीन में जब Merton अपने Super Speaker का इस्वाल करती है वो सीन आपको X-Men के Quick Silver के इस सीन की याद दिला देगी रिफरेंसेस है Wonder Woman, Villain Tita पर Aquaman Villain Eel पर इससे Fantastic पर और Paw Patrol पर भी जो एक Cartoon सीरीज है जहां कुत्ते लोगों को बचाते है बैटमेन पूरे Bat Family का रिफरेंस देता है इक्रोडिंग Morgan Freeman जिनोंने Nolan के Batman लोजी में Lucius Fox का रोल किया था बैटमेन यहां अपने ओरिजिन स्टोच का भी रिफरेंस देता है और Bat के साथ उसके रिलेशनिप पर भी एक स्पूफ किया जाता है इस फिल्मे और फाइनली क्रिप्टो के उस पावर पर बात इसका मैंने मेंशन किया था पहले Solar Punch जहां क्रिप्टो स्टन्स के पावर लेके आ सकता है और उसको अपने दुस्मनों पर यूज कर सकता है इसी तरह वो लूलू को हराता है इस फिल्मे फिल्म के पोस्ट करडिस सीन में दिखता है ब्लाक आडम आवाज दुएन जॉनसन की फिर से आइन ओ प्रमोशन है उनके आने वाली फिल्म ब्लाक आडम का जो रिलीस हो रही है 21 अक्टोबर 2022 को आडम इस सीन में दिखता है अपने कुद्टे आने बस के साथ दीसी लीग और सुपर पिट को मैं दे रहा हूँ 3 out of 5 फिल्म लाज़ली एंटेडेनी है खासकर अपने टागेट आडियस बच्चों को एंटेडेन करती है और मेरे जैसे कुछ वरो को भी उजने कॉमिक बुक से प्यार है अगर आपने डीसी कॉमिक बुक पड़ी है तो सारे इस्टेरेंग देखकर मज़ा आएगा आपको ऐसे भी फिल्म काफी एंटेडेनी लाइक सब्स्राइब का बड़न दबा लो अगर आपको और ऐसे रिव्यूज देखने है तो कुछ लीसिन वीडियो आखर में डाल दिये है जेका और जरूर कीजेगा और ऐसे रिव्यूज ब्रिकडाउं के लिए देखते रहिए जस्टे नर्डी व्यूज और जस्टे नर्डी व्यूज के अपडेट्स के लिए और छोटे बड़े स्निपेट्स के लिए मुझे फॉलो किजिए अट दे रेट प्रो नर्डी व्यू टू-0-1 में और English Written Reviews और चैनल अपडेट्स के लिए मुझे आप फॉलो कर सकते हैं प्रोनीतदाइरी.blogspot.com में